मुझे 20 साल हो गया इस लाइन में काम करते हुए और मैं नोलेज वही देता हूँ जो लोगों को फाइदा हो मैंने आज तक कई लोगों को फैक्टरी खुलबा दी कई लोगों को नोलेज दे दे कर आज इतना स्टॉंग कर दिया कि अपने पैरों पे कई लोग खड़े है मुझे आज भी कोल करते हैं और कहते हैं भाईया आपका धन्यबाद आपने मुझे इतना आइडिया इतना गाइड किया कि इस लाइन में कोई इतना गाइड नहीं करता जो मैंने लोगों को गाइड किया कि मसीने कौन सा लगाएं कैसे बिजनेस करें कैसे अपने बिजनेस को स्टॉंग करें तो जोस्तों अगर आप अपना बिजनेस करना चाहते हो और अपने काम को एकदम स्टॉंग करना चाहते हो और आप चाहते हो कि आपको कहीं से भी नुकसान ना हो इस कपड़े के बिजनेस में तो तो ये वीडियो आप देखेगा आज मैं बहुत ही काम की बात करने जा रहा हूं और बहुत ही अच्छी बाते और नोलेज वाली बात बताने जा रहा हूं जो कि आपके काम आए और इन लाइन के नहीं है पहली बार मेरी वीडियो को क्लिक करके आप देख रहे हैं तो मैं आपको लोलेज यह ही दूँगा जो आपके काम के हैं दोस्तों कई लोगों के दिमाग में चलता है कि अगर मेरे पास तीन लाक रुपे है तो कैसे बिजनेस करूं कई सोचते मैं दस लाक लाक रुपे हैं तो कैसे बिजनेस करूं तो आज मैं इसी बिजनेस की टोपिक में बात करूंगा एक्चुली आज मैं यहां पर अकेला हूं कोई भी नहीं यहां पर बरकर काम करने के लिए only four bus cameraman मेरे पास है जो अभी मैंने बुला है camera man को थेंक यू सराण Canadians जो मेरे पास मेरे पास आएं मेरी जो इतना help कर रहे हैं तो मैंने cameraman को आज बुला है क्या आज कुछ knowledge की video मनाते है और साथ में काम भी करते हैं कोछ तो अज मेरा काम भी कलका ही urgent है मैं सबसे पहले आपको बताओं कि अगर मेरे से कोई गलती होती है मीरी वीडियो में तो दिल से माफी चाहता हूं, सॉरी बोलना चाहता हूं, अगर मैं ज्यादा चिला के बोलता हूं, आज चिलाने वाला नहीं हूं, क्यए आज सोड़ी energy कम है बस में काम की बात करते हैं पटा फटा फालतु बखवास कम करते हैं श्टार đ्याट करते हैं काम की बात से तो दूस्तों सबसे पहले क्या होता है क्यों लोकों के अंदर दिमाग के अंदर माईन में आता है बिजनेस को कैसे करें कपड़े के बिजनेस को तो अगर आप अपने बिजनेस चालू कर रहे हैं सोच ले मैं कपड़े का बिजनेस करना चाहता हूं तो सबसे बड़ी आप गलती क्या करते कैसे गलती करते हैं मैं आपको बतार हूं कपड़े की बिजनेस में माल लीजिए आप जोब कर रहें 20-30-35 बात कमा रहा है अरू defy पर पयुद्फ निकाल लिए और सीना चोड़ा करके बिजनस סु कर दिया और आप लौफिदी चोड़ था किमिकि आप ने सोचा यार दो लाक रुपध लगाettsायरेंने क्या रखता नंवें कि दो लाक रुपे लगाना तो असान है लेकिन इस दो लाक को निकालना बहुत मुस्किल है और मैं आज आपको आइडिया देता हूं दो लाक को कैसे 10 से 20 लाक बनाएं तो दोस्तों आज की वीडियो इतनी इंपोर्टेंट है कि दो लाक से सिद्धा 20 लाक रुपे बनाने करा राज अिटेलिजैन्ट बंदा हो अगर पहली बार कपड़े का बिजनस कर रहा है तो दो लाक को चार लाक नहीं करता हूा दो को लाक वी डुप जाएगा होता क्या है कि दुमाद वे चलता है किमालीजी यह अक टी-शेट है अब यह टी-इस आपको ऑलसेल में 300 रिपे कर देता है करता है क्या है कि आपना बैप साइट में लांच कर लेता है अगर आपने अपना बैप साइट किया 500 की टी सेट बेच रहे हो और पहली बार बिजनस कर रहे हो तो पहली बार आप यह सोचीए कि वह अदर बंदे हैं जो आपके website को देखेंगे, आपके article को देखेंगे, वो आएंगे कहा से, यह तो आपको मालूम नहीं होगा ना, आप तो आपको website बना लिए, और एक दो वीडियो बना कर डाल दिये, Instagram, Facebook पे, भाईया हमने website चालू किया, आईए खरी दिये, अपने दोस्ते में, यारी में, लगाने के बाद आपने क्या करा, यह T-shirt आपने बनवाया मालीजे, 100 T-shirt बनवाया आपने, एक ही color का, white color का, 100 T-shirt बनवा लिए आपने, अब आप सोच रों को, एक लाख रुपे का 100 T-shirt तो बहुत महंगा है, तो एक लाख रुपे को कैसे खर्च करना है, आपका 20-30,000 रु उसके बाद आप क्या कीजिए, एक DT-up बाले से जाए, जो DT-up प्रिंटिंग करता है, DT-up, ओवर साइज का बहुत ज्यादर ट्रेंड चल रहा है, तो ओवर साइज टी-set आप 100 बनवा लिजे, और अपना website क्रेट कीजिए, सोपीफाई में, सोपीफाई के बारे में बता WordPress में बनवाते हैं, तो आपका दस जार पे जागा, एक बार में लाइफ टाइम के लिए खतम टेंशन, दस से बंदर, लेकिन सोपीफाई तीन हजार पे आप से महिना लेगा, लेकिन आप यह सोच रहो कि मैं दस जार पे दे दूँगा, बैस्टे तीन हजार क्यों दू महिन में दे दे पाएगा, आपने क्या करना सो टीचाट लिया, सो टीचेट लेने के बाद एक डीटाएफ यह तो टीजाइन प्लैंते से के अंदर लगा दिया, और आपने डिजाइन कर लिस्टिंग लिस्टिंग करने के बाद, एक लाग रुपी आपका शेप प्ला हुआ है, एक लाग रुपे आपने बिजनेस में लगाया उसका एक लाग रुपे का क्या करना है आपको तीन महने तक एड रन करना है सो आर्टिकल के साथ अपने बैप साइट के अंदर सो डिजाइन लॉंच कर दो और तीन महने तक चार पांसरा रचा लगया पाल हुड कि यह दिमांग में लगा लीजे कि एक लाख रुपे तो मैंने लगा अंदरोघ है और तो चला रह को ऑल्थ का बैसी चला जाएगा और तीन मेने तक जब आपकी quality अच्छी बैश सब कुछ आपको मालूम चल जाएगा मार्केट में कि इसका quality तो अग्दम जैनमेन है यार एक number का है आपके पास ads से पहले customer आएगे आपका ad लगाने के बाद और देखेगा सस्ता और quality एक number का है अगली बार क्या करेगा बंदा आपके बिना ad का आपका website ढूंत रहुंता है कि ये बंदा है कहां ये बंदे की t-shirt बिलेगी कहां आपके logo में देखेगा www.com यार ये website तो बहुत अच्छी है इसकी t-shirt market में 700-800 की लेकिन ये मेरे को 350-400 को दिया और इतनी अच्छी quality अभी तक खराब नहीं हुआ अब मैं आपको एक चीज़ और बताता हूं दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बताया कि 300 रुपे की t-shirt आप ये देखे ये कपड़ा जो आपकर एकदम important fabric है touch and fill ऐसा है कि आप सोच नहीं सकते कुछ इस type का fabric ऐसा लीजिए कि पूरी market में कोई नहीं बनाता हो जो भी बनाता हो फंद्रसो दो जार रुपे का ये टि-shirt भीजता हो तो इस तरीके के कुछ कपड़ा अपना idea लीजिए knowledge तो सर्फ बहुत सारे दोस्तों देने के लिए आपको कोई limit नहीं इतने knowledge का इतने knowledge इसके अंदर कितना भी ज्यान कितना भी course कर लीजे कभी खतम नहीं होगा मैं तो अपने 20 साल के experience के साथ वीडियो बनाता रहता हूं आज मतलब जितने मेरे अंदर दिमाग में होता मैं हर चीज बताता रहता हूं ये वीडियो काफी लंबी हो जाएगी अगर मैं अगर बताता हूं इस टॉपिक पे तो दोस्तों आज के लिए मैं इतना ही रखता हूं next part बनाते एक दूसरा part उसके अंदर और भी जानकरी देने के साथ मैं आपको पूरी knowledge कि अपने website को run कैसे करें website को कैसे create करें और किस अकोडिंग टीशेट की quality क्या रखें नया नया शुरुबात करें कैसे अपने बिजनस को चलाएं आप मेरे से साथ जुड़े रहेंगे तो मैं आपको अच्छी जानकरी देता रहूँआ तो मिलते नेक्स वीडियो में दोस्त इसका नेक्स पार्ट लेके एक और दी जानकरी के साथ बाई टाटा सुयो